क्या diabetes जो है वो एक एवोल्यूशनरी एडेप्टेशन है? ठीक है, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि क्या diabetes खुद Evolution की एक वजह से हो सकती है, कि Evolution diabetes को कैसे देखती है या फिर हमें Evolution से क्या एविडेंस मिलता है diabetes के बारे में। ठीक है, तो इसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। आप दोनों कुछ शुरू में ऐड करना चाहते हैं या अगली स्लाइड पे चलें?
जी, अगली स्लाइड करें।
अच्छा जी, तो यहाँ पे अब आप ये देखें कि 50 साल पहले तक हम ये नहीं मानते थे कि जो क्लाइमेट चेंज है वो एकदम भी हो सकती है, ठीक है, मगर पास्ट में हिस्ट्री में एक ऐसा भी इवेंट है जिसे Younger Dryas कहा जाता है। Younger Dryas जो है वो एक मिनी आइस एज थी जो कि तकरीबन 1,500 साल पे मबनी थी। उसने हमारे ऊपर काफ़ी ज़बरदस्त किस्म के एवोल्यूशनरी इफेक्ट्स छोड़े हैं जो कि diabetes की शक्ल में सामने आए हैं, वो हम आपको बताते हैं कैसे हैं। ठीक है, अच्छा ये इधर से लोगो हटा देते हैं। अच्छा जी, सर आप एक्सप्लेन करेंगे, दोनों में से कौन एक्सप्लेन करेगा?
नॉन कन्फॉर्मिस्ट, आपने रिसेंटली बुक पढ़ी है।
हेलो।
जी, I think थोड़ा उसमें बैकग्राउंड अगर दे दें, लास्ट चैप्टर में हमने डिस्कस की थी कि Evolution ऐसी जीन्स को प्रमोट करता है जो हमें शॉर्ट टर्म में एडवांटेज देता है, लॉन्ग टर्म में हमारी सर्वाइबिलिटी को वो क्वेश्चन में ले आता है। हमने हीमोक्रोमेटोसिस को डिस्कस किया था कि वो एक ऐसी डिजीज कंडीशन है जो कि आपके बॉडी में आयरन ओवरलोड करती है, लेकिन वही डिजीज आपको ब्लैक प्लेग या जो ब्यूबोनिक प्लेग है उससे फाइट करने का आपको एक डिफेंस मैकेनिज्म भी देती है। चैप्टर 2 में we discuss another such gene or bad gene you can say that gives us a disadvantage in the long haul, जिसे diabetes कहते हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म में ये एडवांटेज देती है। ये डिजीज या ये जीन जो diabetes की है, इसका एडवांटेज इस तरह से नहीं है कि वो दूसरी डिजीज को अटैक करने में मदद करती है, it helps you fight the effects of very cold temperature. तो इस चैप्टर में बस ये इनिशियली मैं थोड़ा ओवरव्यू देना चाह रहा था कि diabetes को Evolution ने इसलिए सेलेक्ट किया हुआ है हमारी certain people who live in very cold temperatures कि they should be allowed to survive that cold temperature। भले एक तरह से diabetes का डिसएडवांटेज हमें पता है लॉन्ग टर्म में क्या होता है। तो this chapter actually starts with के क्लाइमेट चेंज के बारे में, जैसे ghalib अभी आपने कहा कि आइस एजेस काफ़ी हज़ारों, हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड ईयर्स के लिए आती थी, लेकिन न्यू थ्योरी ये है कि मिनी आइस एजेस भी आई हैं on our planet. So ice ages की history around 2.2 to 2.5 million years की है। We have had several extended ice ages जो कि several hundreds of thousands of years के लिए चली, लेकिन फिर gradually temperature over many thousand years कम होता रहा। Last ice age जो आई थी, that happened around 115,000 years ago and it ended somewhere between 12,000 and 11,000 years ago. लेकिन ये नहीं है कि 12,000 years पे टेम्परेचर ओवरनाइट या over just a few thousand years कम हो गया। ये gradual change, temperature became more temperate या more moderate so that human civilization या human Homo sapiens या हमारे जो दूसरे relatives थे, जिसमें ये Neanderthals हैं या Homo erectus, Homo erectus, I think they have gone extinct by then. लेकिन दूसरे people of Florence Island and all that, they were able to inhabit certain other lands जहां पर आइस मेल्ट होना शुरू हुई थी। लेकिन Younger Dryas का जो पीरियड है ना, that happened somewhere between 12,900 years and 11,600 या 11,700 years में। इस पीरियड में ऑल्दो जी, लेकिन ये जो अराउंड 12,000 years तक अर्थ का टेम्परेचर आइस एज से निकलकर टेम्परेट हो गया था, मतलब human beings have migrated north या मिडल ईस्ट से ऊपर रशियन कॉन्टिनेंट तक पहुंच गए थे।
तकरीबन 1200 साल।
लेकिन ये जो रिवर्स गियर में क्लाइमेट चेंज आया, जिसमें 3 से 5 साल के लिए टेम्परेचर इतना दोबारा 30 डिग्रीज लो हो गया that it actually was a mass extinction event इसको कंसिडर किया जाता है। इसकी evidence in the last few decades आया है, क्योंकि
हाँ, तो Younger Dryas के बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं कि आइस एज जमीन पे आती रहती हैं।
जी,
Younger Dryas के बारे में एक बात यह है कि ये देखा गया कि विद इन अ डेकेड, यानी 10 एक साल के दौरान पूरी जमीन पे बर्फ आ गई, ठीक है। और इंसान जो था, पहली आइस एज जो थी वो थोड़ी डिफरेंट थी क्योंकि उस टाइम इंसान सिर्फ अफ्रीका में रहता था, ठीक है। मगर ये वाली जो आइस एज थी, मिनी आइस एज, इसके दौरान इंसान यूरोप में भी रहता था, वो एशिया में भी रहता था, वो जो है रशिया में भी रहता था, Australia, North America, South America, सब जगहों पे इंसान पहुंच चुके थे। तो ये आइस एज ऐसी थी कि अब जहां जहां पे इंसान रह रहे थे वहां पे बड़ा नॉर्मल सा टेम्परेचर था और गर्म था, आराम से जिंदा रह सकते थे। मगर ये आइस एज जब आई, इसने सब जगह पे इतना ठंडा कर दिया तो इंसान इसकी वजह से मरने लगे। तो ये इतना मुश्किल था कि इसने इंसान की पॉपुलेशन पूरी दुनिया में चंद हजार इंडिविजुअल्स तक ले आया था, यानी पूरी दुनिया में तकरीबन 10,000 से कम इंसान रह गए थे, इतने इंसान मर गए थे। Younger Dryas का जो आइस एज था, मिनी आइस एज जिसको कहते हैं, तकरीबन 12,900 BC से लेके 11,700 BC, sorry BC नहीं, ईयर्स अगो तक था, मतलब आज से 12,900 साल से लेके 11,700 साल के दरमियान।
yes, years ago.
इसकी वजह से सिर्फ इंसान एक्सटिंक्ट नहीं हुए, वूली मैमथ, वूली कुछ और मेगाफाना जो बड़े जानवर, वूली मैमथ और वूली राइनो तो नहीं, मगर कुछ और जानदार जो बड़े जानदार थे वो भी इसकी वजह से एक्सटिंक्ट हुए हैं, ठीक है। तो इंसान, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 40,000 इंसान इससे पहले माइग्रेट कर चुका था। 40,000 साल पहले इंसान जो है वो कहाँ पे था? इंसान यूरोप में था। 1 लाख साल पहले इंसान अरेबिया में था। 2 लाख साल पहले इंसान कहाँ था? ये अफ्रीका में था। और 70,000 साल पहले इंसान इंडिया में आया था। 25,000 साल पहले स्टेप्स तक जा चुका था। 15,000 से 12,000 साल के दौरान जो ह्यूमन बींग्स हैं वो अमेरिका तक ऊपर यूरोप से, यानी रशिया और अलास्का वाला ब्रिज, लैंड ब्रिज क्रॉस करके जा चुके थे। तो इंसान सारी दुनिया में रह रहा था। फिर जब ये वाली आइस एज I तो इसकी वजह से मास एक्सटिंक्शन हुई इंसान की, और सारी जगहों पे इस एक्सटिंक्शन के, मतलब एक्सटिंक्शन तो आप नहीं कह सकते, जो इंसानों के मरने के जो आसार हैं वो पाए गए हैं, ठीक है। तो Younger Dryas से पहले जो हम ये बात वैसे सारी एक्सप्लेन कर रहे हैं पीछे कि बहुत से लोग जो थे वो स्टारवेशन और फ्रीजिंग टू डेथ वाला सिस्टम बहुत से लोगों के लिए हो गया था हंटर गैदरर सोसाइटीज के अंदर। तो इंसान की बहुत ही एक बड़े लेवल पे इंसान की जो Evolution है उसको भी इसने इफेक्ट किया और इंसान की पॉपुलेशन को भी इफेक्ट किया। जो करंट जीन पूल है उस पर सबसे बड़ा इफेक्ट जो है, ये भी कहते हैं साइंटिस्ट कि वो Younger Dryas का है, क्योंकि जो आखिरी सिलेक्शन इंसानों में हुई है वो Younger Dryas की जो आइस एज थी, जो कि तकरीबन 1200 साल की थी, उसने ही की, ठीक है। और इसका जो सबसे बड़ा चैलेंज था वो बहुत लंबी सर्दी थी, बहुत सख्त सर्दी, यानी कंटिन्यूअसली टेम्परेचर जो है -10 तक रहे थे जमीन के ऊपर। बहुत कम एरियाज ऐसे थे जहां पर इंसान रहते थे और टेम्परेचर जो है वहां पे माइनस में नहीं थे, बहुत ही कम जगह ऐसी थी। शायद अफ्रीका होगा और इंडिया के कुछ हिस्से ऐसे थे जहां पे इतने ज्यादा इसके इफेक्ट्स नहीं देखे गए, मगर यूरोप वाली और रशिया वाली सारी पॉपुलेशन इसकी वजह से बहुत ही ज्यादा इफेक्ट हुई थी। और फिर इसके बाद क्या हुआ कि बहुत से लोग मर गए, सर्दी बहुत बड़ा चैलेंज था। और एक तो बात यह है कि इसके दौरान जो समर है वो तकरीबन जमीन की के ज्यादातर हिस्से ऐसे थे कि वहां से गर्मी का मौसम ही खत्म हो चुका था, ठीक है। हाँ, तो ये बात है। अच्छा जी, तो सब्सटेंशिया सर आप बताएंगे यहाँ पे
जी, तो इस स्लाइड पर आप ये शेयर कर रहे हैं कि आमतौर पर जब सर्दी बढ़ती है तो उस सूरत में एक नेचुरल रिस्पॉन्स ये है कि जो शिवरिंग है वो होने लगती है और कपकपी जिसे कहते हैं आप, यानी कि ट्रेम्बल करते हैं, कांपते हैं।
कप कपी।
उस कांपने की सूरत में कई वाकयात होते हैं। एक तो वैसे क्या कहते हैं, आप जब कांपना एक काम है, यानी एक आप एनर्जी एक्सपेंडिचर कर रहे हैं। जब जब आप एनर्जी एक्सपेंड करते हैं तो आप कैलोरीज को बर्न करते हैं, जिसकी वजह से हीट पैदा होती है, ठीक है। तो वो एक आर्टिफिशियल तरीका है। जाहिर बात है कि अगर आप आज की तारीख में ट्रेडमिल पर चढ़ के बहुत ज़्यादा तरीके से स्ट्रेनुअस कोई बड़ी एक्टिविटी करना शुरू कर देंगे, उससे भी आप हीट जनरेट करेंगे, कैलोरीज को बर्न करेंगे। तो ये जो हमारा जो रिस्पॉन्स है कि हम जो कांपते हैं, कपकपी चढ़ती है, ये बुनियादी तौर पर एक फर्स्ट डिफेंस मैकेनिज्म है जब टेम्परेचर कम होने लगता है। अगली स्लाइड पे चलें।
जी सर, ये आ गई। जी सर।
जी, इससे पहले ज़रा क्योंकि ये तो आप मुझे लग रहा है कि डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं, लेकिन ज़रा ये बात कर लें कि ये डिस्कवर वो पॉइंटर्स क्या थे जिनकी वजह से शक होना शुरू हुआ कि diabetes जो है, ख़ास तौर पे जो आपकी जो टाइप 1 diabetes है,
diabetes है वो, हाँ, ठंड से कैसे रिलेटेड है? हाँ एग्जैक्टली।
हाँ, कि ये शक क्यों पड़ना शुरू हुआ? सबसे पहले इस बात को याद रखें, दोनों ही diabetes जो हैं, टाइप 1 और टाइप 2 diabetes, दोनों में ही जेनेटिक कंपोनेंट होता है, मगर टाइप 1 diabetes जिसमें आपके पैनक्रियाज इंसुलिन बनाना छोड़ देते हैं, उसमें ज़्यादा जेनेटिक कंपोनेंट है, यानी उसमें हेरेडिटरी एलिमेंट ज़्यादा है। तो जिस तरह नॉन कन्फॉर्मिस्ट बता रहे थे कि जब एक डिजीज है जिसके कुछ नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस हैं और वो जेनेटिकली इनहेरिट हो रही है, तो Evolution ने इतने सालों में उसको वाइप आउट क्यों नहीं किया, एलिमिनेट क्यों नहीं किया? तो क्या इस वजह से नहीं किया कि क्योंकि शॉर्ट टर्म में एवोल्यूशनरीली वो कोई एडवांटेज दे रहा था कि नहीं दे रहा था? तो ये सवालात हैं। तो वो शक कैसे पड़ा? आपने ये नोटिस किया होगा कि जब ये जब सर्दियां शुरू होती हैं तो बहुत सारे लोगों में एक नेचुरल रिस्पॉन्स ये है कि आपकी they have to go to the bathroom more frequently, ठीक है, उनकी जो यूरिनेशन की फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ जाती है, ठीक है। अच्छा, और साथ ये भी हमारे पास कुछ डेटा आना शुरू हुआ कि diabetes का जो फर्स्ट डायग्नोसिस है बहुत सारे लोगों में, वो सर्दियों के मौसम में हो रहा था। जो पहली दफा डिस्कवर हो रही थी वो कुछ सर्दियों में हो रहा था। तो अब मामला यह है कि ये पानी से निजात हासिल करना, क्योंकि आप अगर ज्यादा पानी एक्सक्रीट कर रहे हैं, एक्सट्रीम कोल्ड के केस में ये रिस्पॉन्स बड़ा अडेप्टिव इस वजह से है क्योंकि अगर पानी आपके जिस्म में रहेगा हम तो उतनी शायद आज तो उतनी सर्दी को एक्सपोज नहीं है, लेकिन आप ये जो एक्सट्रीम कोल्ड टेम्परेचर में देखें तो आपकी बॉडी के अंदर जो पानी है वो फ्रीज करेगा। फ्रीज करने का मतलब क्या है कि जो आइस बनेगा जब पानी, तो उसके क्रिस्टल्स जो होंगे वो नोकीले होंगे, शार्प होंगे, तो वो अंदर की सेलुलर कंपार्टमेंट में चीजों को डैमेज कर सकते हैं, पंक्चर कर सकते हैं। तो अगर सर्दी के रिस्पॉन्स में इतनी सर्दी हो रही है कि आपके अंदर, जिस्म के अंदर जो इतना ज्यादा पानी है वो बर्फ बनने लग रहा है और आइस के क्रिस्टल्स बनने लग रहे हैं, तो इस वजह से जानवरों ने ये इवॉल्व किया पार्टली कि किसी तरीके से पानी को जिस्म से खारिज किया जाए सर्दी के रिस्पॉन्स में। इसी वजह से आज भी बहुत सारे लोगों में जब सर्दियां आती हैं तो उनको बाथरूम ज्यादा जाने की जरूरत महसूस होती है। तो एक तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्टॉइड है छोटा सा, जिसको आप आगे लेकर चल सकते हैं, जिसकी बेस पे आपको शक हो रहा है कि यार ये मसला क्या है कि सर्दी के रिस्पॉन्स में आपकी बॉडी में क्या चेंजेस हो रही हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जब पानी की कॉन्सेंट्रेशन कम होगी तो शुगर तो होती है आपके ब्लड में, तो पानी कम होने की वजह से शुगर की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाती है। ठीक है, वो
यानी आपकी ब्लड शुगर हाई हो जाती है, ठीक है।
हाँ जी, हाँ जी।
जब आप ज्यादा पेशाब आपको आता है तो आपकी ब्लड शुगर हाई हो जाती है सर्दी में, ठीक है।
जी, जी, जी।
हाँ
बिल्कुल, बिल्कुल। और एक इम्पोर्टेंट कॉन्सिक्वेंस क्या है, और एक इम्पोर्टेंट बात याद रखने की है, वो ये है कि आइए आप एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं। आप एक खाली पानी लें, एक ग्लास, उसमें चीनी ना डालें और टेम्परेचर कॉमन रखें, उसको अपने फ्रीजर में रखें।
हाँ हाँ,
फिर एक में बहुत सारी चीनी डाल के
उसे फ्रीजर में रखें।
उसको फ्रीजर में रखें, तो आप ये देखेंगे जो चीनी डला हुआ पानी होगा वो देर से फ्रीज होगा। तो क्योंकि जब चीनी डालते हैं आप पानी में, उसकी वजह से जो फ्रीजिंग पॉइंट है वाटर का, वो 0 डिग्री सी से नीचे चला जाता है। ठीक है, यानी ज्यादा उसको ज्यादा ठंड पड़ेगी तो वो बर्फ की तरफ या आइस बनने की तरफ, फ्रीज करने की तरफ जाएगा।
हम्म।
तो इसलिए बहुत सारे जानवरों ने ये भी डिफेंस के तौर पर एक मैकेनिज्म इवॉल्व किया हुआ है कि वो सर्दी के होने के रिस्पॉन्स में ना सिर्फ ये कि पानी को अपने जिस्म से खारिज करते हैं, बल्कि वो शुगर की कॉन्सेंट्रेशन को भी बढ़ाते हैं, ठीक है, ताकि वो पानी को फ्रीज होने से बचा सके। अब आगे इसको जोड़ूं ब्राउन फैट से मैं, या आप बात करना चाहेंगे ghalib?
हाँ, चले मैं बताता हूँ। अच्छा, अब ऐसा होता है कि आमतौर पे हम जो हैं, जो गर्म मुल्कों में रहते हैं, उनके पास जो फैट होती है उसे आमतौर पे वाइट फैट ही समझा जाता है। मगर एक खास किस्म की फैट होती है, जब इंसान पैदा होता है ना तो बच्चे के पास भी वो होती है, ठीक है, उसे ब्राउन फैट कहा जाता है।
ब्राउन फैट जो है ना, जब इंसान को कपकपी तारी होती है ना, तो ब्राउन फैट क्या करती है, वो हीट बहुत ज्यादा जनरेट करती है बॉडी के अंदर। वो जो आपकी बॉडी की एक्सट्रीमिटीज है ना, यानी जो आपके हाथ और पांव हैं, इन तक को गर्म करने के वो काबिल होती है, ठीक है। वो फैट हमारे पास नहीं होगी। जो इंसान को -5-10 वाले टेम्परेचर में रहता है ना, उसके पास वो तब हो सकती है जब वो सर्दी से मुसलसल एक्सपोज रहे, यानी वो पहली बार जब सर्दी से एक्सपोज होगा तो उसकी बॉडी में पहली बार ब्राउन फैट बनेगा, ठीक है। और ब्राउन फैट को ना शुगर बड़ी हाई चाहिए होती है। हाई शुगर अगर किसी इंसान की है ना, तो ब्राउन फैट शुगर को यूज करती है असल में। यानी इंसान की बॉडी में जो शुगर होती है, जो चीनी का या जो आपकी जितनी ज्यादा हाई शुगर होगी, आपके पास उतना ज्यादा ब्राउन फैट को यूज करके हीट प्रोड्यूस करने का मैकेनिज्म होगा, ठीक है। तो ये जो ब्राउन फैट को यूज करके हीट प्रोड्यूस करने का मैकेनिज्म है, ये ठंडे इलाकों में रहने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यंगर ड्रायस की जो आइस एज थी उसे सर्वाइव करने के लिए भी ये जो है ना, ये बहुत ही जरूरी था ये मैकेनिज्म। तो इस मैकेनिज्म की वजह से क्या हुआ, इंसान इसको सर्वाइव कर पाया। अब प्रॉब्लम क्या है कि अभी यहां पे सब्सटेंशिया ने यह भी बताया कि कुछ जानदार ऐसे हैं कि जो कि अपनी बॉडी के अंदर से पानी निकाल देते हैं, और हाई ब्लड शुगर जब उनकी हो जाती है तो वो उनके सेल्स फ्रीज होने से बच जाते हैं, क्योंकि सेल्स में पानी जो होता है जब वो फ्रीज होता है तो वो क्या करता है, सेल के स्ट्रक्चर को पूरे तरीके से तोड़ देता है, डिफरेंट ऑर्गन्स को डिस्ट्रॉय कर सकती है फ्रॉस्ट बाइट। मगर जिसकी ब्लड शुगर हाई है उसके ब्लड में इतनी ज्यादा शुगर है कि उसके जो फ्रीजिंग टेम्परेचर है उसके ब्लड का या उसके ऑर्गन्स का वो नीचे, वो ऊपर चला गया, ठीक है, यानी -5-6 पे भी वो फ्रीज नहीं होगा वो शख्स। तो इस तरह से ये जो एक फ्रॉग है जिसको हम वुड फ्रॉग कहते हैं, ये ठंडे इलाकों में पाया जाता है और ये सर्दियों में इसी तरह फ्रीज हो जाता है। इसकी ब्लड शुगर बहुत हाई हो जाती है, ये अपने जिस्म से सारा पानी निकाल देता है और ये ठंड में भी गुजारा कर देता है, ठीक है। तो ये फ्रॉग ये चीज करता है, ये इस बात की एग्जाम्पल है सबसे बड़ी।
और ये जो फ्रॉग है, वुड फ्रॉग, ये इस अपनी एब्डोमेन में उसकी एक कैविटी है, सारा पानी उधर शिफ्ट कर देता है और बिल्कुल वो हाइबरनेटिंग स्टेज में जब जाता है तो वो बिल्कुल फ्रीज हो जाता है।
तो हाँ,
और प्राइमरी उसका मकसद ये है कि इस दौरान उसकी बॉडी के वाइटल ऑर्गन्स जो हैं वो उन पानी को फ्रीज होने से बचाएं और ताकि वो शार्प क्रिस्टल से बचें। एक तो ये बात है, दूसरी बात इस वजह से शुगर को बढ़ाना बड़ा जरूरी है कि उस फ्रीजिंग टेम्परेचर नीचे जाए। दूसरी तरफ ये जो ghalib ने ब्राउन फैट की बात की, ब्राउन फैट के लिए आपको शुगर की सप्लाई चाहिए, इसलिए अंडर हायर यानी कि extreme cold weather, extremely low temperatures, जहां जानवरों ने इस बैकड्रॉप में देखें ये ये सर्वाइवल स्ट्रेटजीज एडेप्टेशंस इवॉल्व की कि पानी में शुगर के कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ाया जाए, ठीक है, और पानी को खारिज किया जाए, ब्राउन फैट को के डिपॉजिट्स की तरफ क्या कहते हैं टेंडेंसी हो, मगर ऊपर से ब्राउन फैट जो है वो ज्यादा शुगर चाह रही है। इस बैकड्रॉप में इंसुलिन की प्रोडक्शन को सप्रेस करना बड़ा एडवांटेजियस है, ताकि शुगर फौरन डाइजेस्ट होके एब्जॉर्ब ना हो जाए, वो ब्राउन फैट के लिए अवेलेबल हो। तो अब आप देखें कि वो जो इंसुलिन की जब प्रोडक्शन कम होती है पैनक्रियाज में, जिसको हम टाइप 1 diabetes कहते हैं, वो आज की तारीख में तो एक बीमारी है, मगर एवोल्यूशनरी बैकड्रॉप में, एवोल्यूशनरी हिस्ट्री में ये एक ऐसी एडेप्टेशन है जिसकी वजह से ब्राउन फैट अपना काम कर सकती है और बाकी भी बॉडी बच सकती है उनके शार्प क्रिस्टल से।
हाँ
और ये जीन्स हमने पता नहीं कि लाइफ किन लाइफ फॉर्म से एग्जैक्टली इनहेरिट की हैं, क्योंकि ये आपको प्लांट किंगडम में भी मिलती हैं। मुझे नहीं पता ghalib आप वो एग्जांपल दिखाएंगे कि नहीं दिखाएंगे।
हाँ हाँ, एग्जैक्टली।
इवन अंगूरों में, हाँ अंगूर, हाँ अंगूरों में या ग्रेप्स के अंदर भी जब बहुत सर्दी पड़ती है तो अपना पानी खारिज कर देते हैं और मीठे हो जाते हैं, यानी शुगर का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा लेते हैं ताकि वो डैमेज ना हो।
वो नहीं, वो इसमें नहीं है, वो आगे आएगी इसमें, वो आगे आएगी, फिर दोबारा आएगी किसी जगह। अंगूरों में तो है। हाँ,
तो आगे चलिए।
और उन जो बर्फ, जो फ्रोजन अंगूर होते हैं, उनकी एक स्पेशल शराब बनती है जो कि आम शराब से तकरीबन कोई 20 टाइम्स ज्यादा मीठी होती है, जो फ्रोजन अंगूर होते हैं। ठीक है, तो ये चीज है कि ये सिर्फ इसमें ही नहीं है, ये प्लांट्स में भी है ये कि जी अपनी पानी को इजेक्ट कर दो अपनी बॉडी से और शुगर लेवल हाई कर लो, और उस हाई शुगर लेवल की वजह से आप सर्दी में सरवाइव कर सकते हैं।
जी।
ठीक है, एक और बात अभी मेरे जहन में आई थी, वो निकल गई है। नॉन कन्फर्मिस्ट, आप इधर कुछ ऐड करना चाहेंगे?
नहीं, ghalib आप बोलें। Doing a good job.
अच्छा चलें आगे चलते हैं फिर।
सुनो।
आपको अगर कहीं वो तो नहीं बात याद आ रही कि उन्होंने ये भी कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए हुए हैं कि रैट्स में इन the lab आप diabetes इंड्यूस कर सकते हैं टेम्परेचर कम करके, ऐसी भी स्टडीज मौजूद हैं।
अच्छा, नहीं नहीं, ये वाली नहीं थी, ये वाली नहीं थी।
हाँ, लेकिन इवन रैट्स,
एक और बात थी, इंपॉर्टेंट बात थी, वो मेरे जहन से निकल गई, अभी दोबारा आ जाएगी तो मैं बता दूंगा। अच्छा जी, आगे चलते हैं। तो ये अभी सब्सटेंशिया ने ये वाली भी पहले ही कर दी है कि इंसुलिन कम होना, इंसुलिन लो होना या इंसुलिन की टोटली प्रोडक्शन ना होना इन अ वे फायदेमंद है उस ऑर्गेनिज्म के लिए जो कि बहुत सख्त सर्दी में रहता है, क्योंकि वरना वो इस सर्दी के अंदर सरवाइव नहीं कर पाएगा। क्योंकि ग्लूकोज आपको बॉडी के अंदर चाहिए, ग्लूकोज ने आपकी ब्राउन फैट को एक्टिवेट करना है, ब्राउन फैट ने आपको सर्दी से बचाना है, सख्त वाली सर्दी से। ये वो वाली सर्दी नहीं है कि 10 डिग्री सेल्सियस, ये -10 डिग्री वाली या -6 वाली से ये कम से कम शुरू हो रही है। ठीक है, तो एक बात हमें पता है कि जो टाइप 1 डायबिटिक्स थे और टाइप 2 डायबिटिक्स थे, उनको इस यंगर ड्रायस की आइस एज के दौरान एक एडवांटेज थी कि वो जिस टेम्परेचर पे जिन लोगों को diabetes नहीं है वो मर जाएंगे, उस टेम्परेचर पे ये लोग सरवाइव कर सकते थे। मगर डेफिनेटली जिस तरह हमने पिछली बार हमने बात की थी हीमोक्रोमेटोसिस की, इसी तरह इसकी भी चीज है कि diabetes अगर आपको है तो आप मर तो 40 साल की उम्र में जाएंगे, 40 भी नहीं, शायद इससे भी कम में आप मर जाएंगे, मगर आप एटलीस्ट उन 40 साल में ज्यादा एबिलिटी होगी आप में सरवाइव करने की बजाय उन लोगों के जो टाइप 1 diabetes या टाइप 2 diabetes के बगैर हैं, क्योंकि वो फ्रीज होके मरने का बहुत ज्यादा उनके लिए चांस होगा। आपके पास पूरी लकड़ियां नहीं है तो आप फ्रीज होके मर जाएंगे, आपको खाने को नहीं मिला तो आप तब फ्रीज होके मर जाएंगे, ठीक है। मगर जो टाइप 1 डायबिटिक होगा वो उस तरह की ठंड को सरवाइव कर सकता है, वो उसमें नहीं मरेगा, क्योंकि उसके ब्लड में एक तो पहले शुगर ज्यादा है जिसकी वजह से वो उसका ब्लड या उसके मसल्स जो हैं वो फ्रीज नहीं होंगे। दूसरी चीज यह है कि वो ब्राउन फैट को एक्टिवेट कर सकता है ज्यादा बेहतर तरीके से as compare to a normal person, ठीक है। और ब्राउन फैट जो है वो इंपॉर्टेंट है बॉडी की हीट को रेगुलेट करने के लिए एक्सट्रीमली लो टेम्परेचर्स में। हाँ, जो बात मुझे याद आई थी वो ये थी कि नॉर्वे और स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में diabetes बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू गर्म इलाकों के अफ्रीका के लोगों की, ठीक है।
सही।
इसलिए क्योंकि नॉर्वे और type 1 diabetes Norway, Scandinavian countries में, स्वीडन में, इन मुल्कों में बहुत ज्यादा है as compare to the rest of the world. क्यों? क्योंकि यहाँ के लोगों की जिंदगी यंगर ड्रायस के दौरान बहुत ही ज्यादा मुश्किल थी और इनको ब्राउन फैट यंगर ड्रायस के बाद आज तक भी यूज इसलिए करनी पड़ती है क्योंकि करती थी, क्योंकि अब तो गर्मी, अब तो आप हीटिंग कर सकते हैं उनके मुल्कों में, मगर आज से 100 साल पहले अगर आप चले जाएं, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, इंजन नहीं है, तो वो बेचारे नहीं सरवाइव कर सकते थे अच्छे तरीके से उन मुल्कों के अंदर, ठीक है। तो ये भी एक वजह है कि उन मुल्कों में ये ज्यादा है। अच्छा, इसको एक्सप्लेन करें फिर सर, नॉन कन्फर्मिस्ट आप करना चाहेंगे?
जी Ghalib, इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ कि अराउंड 12 या 11,000 years ago जब कोल्ड ड्राइएस्ट पीरियड था एंड टेम्परेचर्स प्लंज्ड, तो उस एनवायरनमेंट में जो अगर diabetes जो इन्फेक्ट हुई या Evolution ने ये जीन सेलेक्ट की, and if we compare that period with today, our lifestyles are very different. क्योंकि back then we did not have a sedentary lifestyle, मतलब हम लोग मोबिलिटी ज़्यादा थी, हम लोग जो हंटर गैदरर्स थे उस टाइम या पेलियोलिथिक डाइट में आपको कार्बोहाइड्रेट्स नहीं मिलते, तो जो भी ग्लूकोज या शुगर जनरेट की जा रही थी that was coming from consumption of meat and wild berries, and excess glucose आपका अपना लिवर बना रहा था। तो Actually, back during that time, diabetes type 1, absence of insulin and too much sugar in the blood was not as much a big problem then, because आप अपने डाइट से कार्बोहाइड्रेट्स इंजेस्ट नहीं कर रहे थे, क्योंकि हमें पता है carbohydrates are an invention of modern agricultural society. जब हमारे पास बीन्स, लेंटिल्स और ग्रेन्स आए, that is how carbohydrates trickled into our diet, and हम आर्टिफिशियली या बेसिकली प्रोड्यूस जो प्रोड्यूस निकाल रहे थे क्रॉप से या एग्रीकल्चरल यील्ड से, वो कार्बोहाइड्रेट्स ले रहे थे। लेकिन पेलियोलिथिक डाइट में आपके वैसे ही कार्ब्स लो थे, तो जो शुगर या डायबिटिक कंडीशंस थी, they were not very detrimental for those hunter gatherers या केव में जो लोग रह रहे थे या आइस कोल्ड रीजन्स में रह रहे थे कोल्ड ड्राइस के टाइम पे। तो ये मैं पॉइंट मैं मेंशन करना चाह रहा था कि उनके लिए diabetes, ऑल्दो ये जो एडवांटेज हमें पता है to generate thermogenesis in the body, to keep them from freezing and surviving in very low temperatures, इसके अलावा इतनी ज़्यादा डेट्रीमेंटल नहीं थी उनके लिए जितनी आज सोसाइटी में है, क्योंकि हमारा लाइफस्टाइल डिफरेंट है। और एक तो पॉइंट आपने मेंशन इसमें कर दिया है कि कोल्डर एरियाज में जीन सेलेक्टेड ज़्यादा है, which is where we find diabetes in Scandinavian countries, or maybe the Russian Siberian area compared to African and Hispanic areas. Just जो Hispanic descent के जो लोग हैं उनमें diabetes इतनी, it's basically virtually non-existent. So that is what it's actually saying. So yeah, over to you, Ghalib.
जी, तो इसमें नॉन कन्फॉर्मिस्ट इस बात को देखें कि जो उसी हीमोक्रोमेटोसिस और diabetes के दरमियान दोबारा से हम पैरेलल ड्रॉ करते हैं कि मसला क्या था कि हीमोक्रोमेटोसिस जो है वो भी एक ऐसी बीमारी थी जिसने इवेंचुअली आपको मार देना था, लेकिन अगर हीमोक्रोमेटोसिस ना होता तो ब्यूबोनिक प्लेग ने आपको कल ही मार देना था। एक चीज है जिसने आपको 30-35 साल बाद मारना था, लेकिन एक दूसरी बीमारी है जिसने आपको कल ही मार देना था।
True.
तो उस बैकड्रॉप में अगर आपको एक डिलेड बीमारी कोई प्रोटेक्शन दे रही है एक इमीडिएट बीमारी के खिलाफ, तो उसकी जीन्स ज्यादा फले फूलेंगी, सरवाइव करेंगी, क्योंकि एटलीस्ट उस हद तक जो ऑर्गेनिज्म है वो सरवाइव कर जाएगा कि वो रिप्रोड्यूस करके अपनी जीन्स को आगे फैला दे, ऑफस्प्रिंग को फैला दे। वरना अगर ब्यूबोनिक प्लेग के जरिए Immediately वो मर जाएगा तो उस सूरत में तो वो उसको मौका ही नहीं मिलेगा अपनी जीन्स को आगे अपनी ऑफस्प्रिंग्स में आगे फैलाने के लिए।
Exactly.
बिल्कुल उसी के पैरेलल ये बात है, बिल्कुल उसी के पैरेलल ये बात है। गरचे diabetes ने आपको 35-40 साल बाद प्रॉब्लम क्रिएट करना है और in the absence of any treatment शायद मार भी देना है, लेकिन सर्दी ने तो आपको कल ही मार देना है।
ठीक है? सर्दी ने कल ही मार देना।
लेकिन सब्सटैंशियल मैं ये बात कर रहा था, back during that time it was not as detrimental, क्योंकि हमारा लाइफस्टाइल, मैं ये पॉइंट रख रहा था क्योंकि आज हम कार्बोहाइड्रेट इन्फेस्टेड या हाई कार्ब मील खाते हैं।
जी।
Obviously someone who has diabetes, unless वो इंसुलिन इंजेक्ट नहीं कर रहा या metformin, if it's like type 2 early onset diabetes, तो उस केस में तो फिर आपको थोड़ी बहुत प्रोटेक्शन मिलती है। लेकिन अगर आप कार्बोहाइड्रेट्स खा रहे हैं, if you're not on insulin injection or metformin, then obviously it's a death sentence. लेकिन बैक then, हजारों साल पहले जब हम एग्रीकल्चर सोसाइटी में भी नहीं थे, तो उस वक्त तो कार्बोहाइड्रेट्स ऑटोमेटिकली और by default low in our diet, तो वो लॉन्ग टर्म उसका डिसएडवांटेज इतना नहीं था even in that time compared to the disadvantage that we have now, because we our society is dependent on an agriculture based diet which is high in carbs. और आप ये देखें जो ketogenic diet में या very low carb diet में, they come off insulin, they come off metformin, and they're doing just fine. And obviously exercise is very important for your blood sugar to be, जो उसमें sugar होती है, to burn that off and convert it into energy. क्योंकि sugar running around in your bloodstream is going to smash into your organs and let your organs deteriorate. लेकिन एक्टिव लाइफस्टाइल जो उस जमाने में था, तो वो एक तरह से वैसे ही आपको diabetes से एक तरह से एडवांटेज देकर रख रहा था, and the diet that existed back then. So would you agree with this or not? Because I read a bit more on this and this is the conclusion that I was deriving from it.
नहीं, ये बात बिल्कुल ठीक है नॉन कन्फॉर्मिस्ट, और इसको मैं फर्दर बिल्ड कर देता हूँ। ये बात बिल्कुल ठीक है कि हिस्टोरिक अल्टीमेटली इस बात को याद रखें कि हमारी बॉडी की जो मेन करेंसी है ऑफ एनर्जी वो ग्लूकोज है। इन सर्टेन सिचुएशंस आप कीटोन बॉडीज की बेसिस पर एनर्जी ड्राइव करते हैं, उसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं किसी और कॉन्टेक्स्ट में, लेकिन मेन स्ट्रीम जो बॉडी की जो करेंसी है जिस पर बॉडी जिससे एनर्जी और ताकत और तवानाई ड्राइव करती है वो शुगर है, ग्लूकोज है।
जी
अब जो आप अगर आप प्रोटीन भी ले रहे हैं तो उससे अल्टीमेटली शुगर ने बनना है।
जी
आप अगर फैट भी है वो भी अल्टीमेटली शुगर में कन्वर्ट होती है।
yeah
तो लेकिन अगर आप कार्बोहाइड्रेट जो कि रॉ शुगर है वो लेंगे तो वो तो बगैर कुछ एनर्जी एक्सपेंडिचर किए हुए वो तो है पहले ही यूजेबल फॉर्म में है। तो जबकि प्रोटीन और अगर फैट्स हैं तो उसके लिए बॉडी को कोई काम करना पड़ेगा, उसको शुगर में मेहनत करनी पड़ेगी उसको शुगर की फॉर्म में लाने के लिए ताकि उससे बॉडी काम ले सके। उस कॉन्टेक्स्ट में जो नॉन कन्फॉर्मिस्ट कह रहे हैं, उस कॉन्टेक्स्ट में जब आपको शुगर लेना एक मुश्किल काम है और ब्राउन फैट को ट्रिगर करने के लिए आपको शुगर की जरूरत है, उस कॉन्टेक्स्ट में एक ऐसी चीज जो कि शुगर की कॉन्सेंट्रेशन को कम करती है, यानी इंसुलिन, इंसुलिन की प्रोडक्शन को सप्रेस करना एक बड़ी एडवांटेजियस चीज है। ठीक है जी। तो उस कॉन्टेक्स्ट में इंसुलिन की प्रोडक्शन को कम करना एक सर्वाइवल बेस्ड, एक सर्वाइवल एडवांटेज देने वाली ट्रेट है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में चूंकि उसने एडवांटेज देना है और नुकसान उतना नहीं पहुंचाना जितना वो आजकल पहुंचा सकती है because of raw carbohydrates in our diet, तो उस कॉन्टेक्स्ट में इस चीज का इवॉल्व करना बड़ा लाइकली था। और ये जो है नॉर्डिक इलाकों में रहने वाले जिनमें diabetes का इंसिडेंस ज्यादा है, वो इसी वजह से ज्यादा है क्योंकि वहां ज्यादा
टाइप 1 सर, ये बताना भी बहुत जरूरी है कि टाइप 1 का ज्यादा है।
जी, टाइप 1 का ज्यादा है और जेनेटिक।
हाँ, लोग टाइप 2 को इसके साथ कंफ्यूज ना करें। टाइप 2 diabetes की वजह टोटली आज की डाइट है ज्यादा, ठीक है।
जी।
हम्म
और यानी आप समझे कि मैं फिर मजीद भी एक्सप्लेन कर देता हूँ कि टाइप 1 diabetes के अंदर आपके पैनक्रियाज जो है वो इंसुलिन बनाना छोड़ देते हैं या कम कर देते हैं। टाइप 2 के अंदर आम ऑडियंस के लिए पैनक्रियाज आपके बिल्कुल सेहतमंद होते हैं, वो बिल्कुल इंसुलिन बिल्कुल सही बना रहे होते हैं और सही रेट पे बना रहे होते हैं, लेकिन वो जो रिसेप्टर्स हैं जिन्होंने रिस्पॉन्ड करना उस इंसुलिन को, वो there is something known as insulin resistance, वो इंसुलिन रेजिस्टेंट हो जाते हैं।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
यानी जिसका मतलब ये है कि अगर in the absence of type 2 diabetes अगर हमें एक्स अमाउंट ऑफ इंसुलिन चाहिए है to digest X amount of glucose, तो अब इंसुलिन रेजिस्टेंट पेशेंट में आपको एक्स से कई गुना ज्यादा अमाउंट ऑफ इंसुलिन चाहिए है to digest the same amount of glucose. तो इस वजह से वो इंसुलिन रेजिस्टेंट हो जाते हैं या उतने सेंसिटिव नहीं रहते। तो वो एक डिफरेंट स्टोरी है। हमारी आज की डिस्कशन प्राइमरीली टाइप 1 diabetes के कॉन्टेक्स्ट में है, जिसमें पैनक्रियाज इंसुलिन बनाना बंद कर देते हैं या कम बनाते हैं।
और मैं नॉन कन्फर्मिस्ट की बात को सेकंड करूंगा। एक तो बात यह है कि Younger Dryas के दौरान इंसान की जो डाइट थी ना, वो प्राइमरीली मीट बेस्ड ही थी, क्योंकि ये बात याद रखें, जब आइस एज बहुत ज्यादा होती है ना, तो प्लांट्स, फ्रूट बेयरिंग प्लांट्स तो बहुत कम ही रह जाते हैं, और अगर वो एक्टिव भी होते हैं तो वो साल में चंद महीने भी एक्टिव नहीं होते, ठीक है। और आपको टोटली जानवरों पर रिलाई करना पड़ता है। यानी जो अगर इंसान ने Younger Dryas से पहले एग्रीकल्चर डिस्कवर कर भी लिया था ना, तो वो उस टाइम एक हिसाब का बंद ही हो गया था, क्योंकि Younger Dryas के दौरान इंसान को फिर प्योरली हंटर गैदरर बनना पड़ गया था, ठीक है। तो ये कई लोग जो कहते हैं इंसान बेसिकली शाकाहारी है, वो गोश्त खाने वाला नहीं है, बेसिकली ये बात टोटली अनसाइंटिफिक है। ये किसी भी लेवल पे किसी भी तरह से सच साबित नहीं हो सकती। और इवन के जो वीगनिज्म है, मैं समझता हूँ वीगनिज्म सूडो साइंस है असल में, ठीक है, और इसको किसी भी सूरत प्रमोट नहीं किया जा सकता। इंसान की डाइट में मीट जरूरी है, ठीक है। जैसे कि आज भी एक भाई मुझसे पहले पूछ रहा था, उसने पूछा था, मैंने बताया था।
और Ghalib, मैं इसमें
जी जी जी।
जी एक चीज और ऐड कर दूं, आपने जो जैसे कहा कि हंटर गैदरर टाइम्स में पेलियोलिथिक डाइट में it was very low carb based, तो हमारा ग्लूकोज तो ऑब्वियसली प्रोटीन से आता है, जैसे सब्सटेंशिया ने कहा, because it got converted into glucose। आपका लिवर एक प्रोसेस के थ्रू गुजरता है, it's called gluconeogenesis, जिसमें ग्लूकोगॉन यूज करता है। It's an enzyme that converts artificially, आपकी बॉडी खुद प्रोड्यूस, नेचुरली प्रोड्यूस करती है sugar and pumps it into your blood stream।
हाँ हाँ जी।
But again that process के थ्रू अगर ब्लड में आपकी बॉडी ने सेल्फ जनरेट किया है glucose, that is again a natural mechanism through which you're not ingesting carbohydrates, जो हम लोग आजकल एबनॉर्मली हमारी हाई कार्ब डाइट है, जो कि एक तरह से हेल्थ डिटीरियोरेशन करती है फॉर पीपल हैविंग diabetes. पर उस सिचुएशन में अगर ऑलरेडी हमारी बॉडी कोल्ड क्लाइमेट में इवॉल्व की हुई है, जिस तरह ब्राउन फैट की भी बात की सब्सटेंशिया ने कि उसका काम ही होता है to burn sugar। So any sugar that is generated is generated to a level that your body needs। Rest is metabolized by your brown sugar for thermogenesis, ताकि आपकी बॉडी हीट जनरेट करे and then you can survive that cold climate। Ji.
तो फिर ये एग्जांपल वुड फ्रॉग वाली हम पहले ही दे चुके हैं, ठीक है। तो एक चीज है जो एंड पे इस पे एम्फसाइज मैं भी करना चाहूंगा और बाकी भी लोग, वो ये है कि शुगर जो है वो भी एक टाइप 1 diabetes, वो भी एक सर्वाइवल मैकेनिज्म था एक छोटी सी आइसेज के दौरान, और हम बड़े हैवीली सेलेक्ट हुए, वो लोग नेचुरली सिलेक्ट हो गए जो डायबिटिक थे यंगर ड्रायस की आइसेज के दौरान, जो कि 12,900 से लेके 11,700 साल पहले के दरमियान में मौजूद थी, ठीक है। और ये तरीके हैं Evolution जिनके अंदर काम करती है, ठीक है। अगर कोई ये कहे कि इंसान को बना बनाया आसमान से उतारा गया था, जन्नत से आया था इंसान, तो भाई हमारे जीन्स के अंदर जगह जगह वो चीजें लिखी हैं जो ये साबित करती हैं कि हम खुद नेचुरल सिलेक्शन के प्रोसेस से गुजर के आए हैं, ठीक है जी। तो ये बात याद रखें कि हम नेचुरल सिलेक्शन के प्रोसेस से गुजर के आए हैं। हमने चाहे सिकल सेल एनीमिया की बात की, हमने चाहे हेमोक्रोमेटोसिस की बात की, हमने चाहे ब्राउन फैट और टाइप 1 diabetes की बात की, ये सब वो चीजें हैं जिन्होंने, जो आज के दौर में बीमारियां हैं, मगर गुजरे हुए कल में ये बड़े जबरदस्त सर्वाइवल एडवांटेज थे बहुत से लोगों के लिए, और उन्हें बहुत ही टेरेबल किस्म के फेट से बचा सकते थे। आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि एक माँ है, उसके दो बच्चे पैदा हुए। एक बच्चा ऐसा था हंटर गैदरर दौर के अंदर, वही Younger Dryas के दौर के अंदर, जिसको टाइप 1 diabetes थी। दूसरा ऐसा था जो कि बिल्कुल नॉर्मल था। तो टाइप 1 diabetes वाला बच्चा उस इंतहाई सख्त ठंड के अंदर ज्यादा एक्टिव था, वो ज्यादा उसको सर्वाइवल एडवांटेज थी, क्योंकि उसकी बॉडी के अंदर ब्राउन फैट के थ्रू हीट पैदा करने का जो सिस्टम था वो बहुत ही स्ट्रांग था। और वो क्या करता था, वो ज्यादा ठंडे इलाकों में ज्यादा देर तक शिकार भी कर सकता था, काम भी कर सकता था, अपनी फैमिली को ज्यादा सपोर्ट भी कर सकता था। तो ह्यूमन पॉपुलेशन के अंदर वो लोग जिनको टाइप 1 diabetes थी उस टाइम, वो ना सिर्फ अपने सर्वाइवल को एक एडवांटेज दे रहे थे, बल्कि वो अपनी फैमिली के सर्वाइवल को भी एक एडवांटेज देते थे। इसलिए टाइप 1 diabetes का जो जीन है वो वक्त के साथ साथ ज्यादा सिलेक्ट हुआ, क्योंकि टाइप 1 diabetes वाले लोग जो थे उस वक्त के सुपरमैन थे, वो हर एक के लिए हेल्पफुल थे, अपने लिए भी हेल्पफुल थे, ठीक है। तो ये जीन इसलिए सेलेक्ट होता रहा। तो natural selection is written all of over our bodies. हम अभी इसकी अगली जब एपिसोड में और डिस्कस करेंगे, हम आपको इतने ऐसे एग्जांपल्स दिखाएंगे कि नेचुरल सिलेक्शन इंसानों पे कैसे अप्लाई हो रही है। तो कोई शख्स अगर ये कहे कि इंसान इवॉल्व नहीं हुआ, तो बेसिकली ये उसकी कम इल्मी है और उसको सीखना चाहिए इस बारे में। चले आप दोनों इसमें बारे में कंक्लूडिंग रिमार्क्स दें, इसके बाद फिर एक और भाई से बात करेंगे। बस अब वक्त का मुकाबला सख्त वाला भी टाइम शुरू ही हो गया। हेलो।
जी, नॉन कन्फॉर्मिस्ट आप कुछ कहना चाहेंगे?
जी, सब्सटेंशियल आप बोल रहे हैं?
हाँ जी, इसमें एक और चीज देखिए, जो ब्राउन फैट के लिए जो जीन है जो ट्रिगर करती है उसके यूज को और उसकी डेवलपमेंट को, जो कोरस्पॉन्डिंग प्रोटीन है उसको कहते हैं UCP1 protein, uncoupling protein 1 कहते हैं उसको।
नहीं, आप सर, मैं प्लीज।
ये हमारे अंदर इसकी जो जीन है वो क्रोमोसोम नंबर 4 पे होती है। आपको दूसरे जानवरों में भी मिलेगी, लेकिन आपको सबसे ज्यादा एक्सप्रेसिव UCP1 gene अगर आप गेस करना चाहें तो one of the leading mammals जिसमें UCP1 gene बहुत ज्यादा एक्सप्रेस होती है वो पोलर बेयर है। ठीक है, वो आपको समझ ही जाना चाहिए कि क्या मामला है कि पोलर बेयर जो है वो तो ब्राउन फैट को डिपॉजिट करने के लिए पोलर बेयर भी हाइबरनेट करता है और इंतहाई सर्दियों का एनवायरनमेंट उसको बर्दाश्त करना पड़ता है।
हाँ हाँ हाँ।
अच्छा, इवन पोलर बेयर में
और उस टाइम के दौरान वो पानी पीता ही नहीं है, 6 महीने नहीं पानी पीता भाई वो, 6 महीने नहीं, मेरे ख्याल 4-5 महीने पानी नहीं पीता वो, जितनी देर सर्दी होती है।
जी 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 वो जो उसकी स्लीप है, जो उसकी स्लीप है वो इतनी टाइम की होती है, तो वो बस मछलियां खा के सो जाता है हाइबरनेशन।
हाँ हाँ
तो लेकिन ये जो टेंडेंसी है, जो हम ब्राउन फैट, वो पोलर बेयर भी अपने शोल्डर्स और गर्दन के इर्द गिर्द ब्राउन फैट, देखें जो व्हाइट एडिपोज टिश्यू है, जो ghalib ने शुरू में कहा जो आम फैट है, उसको WAT कहते हैं, व्हाइट एडिपोज टिश्यू, और इसको बैट कहते हैं BAT, brown adipose tissue.
ये डिफरेंट बॉडी की जगहों पर ज्यादा डिपॉजिट होता है। पोलर बेयर में भी गर्दन और उसके शोल्डर्स के करीब जो है वो डिपॉजिट होता है। इंसानों में भी चूंकि हमने वही जीन्स इनहेरिट की हैं, तो जो असल में ब्राउन फैट है वो नेक के पास और चेस्ट के पास ज्यादा डिपॉजिट होती है। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, अगर आप इसको देखना चाहें कि ये दूसरे जानवरों के साथ हम किस हद तक शेयर करते हैं, ना सिर्फ ये कि हमारे इमीडिएट एंसेस्टर्स जो इनके साथ हम कॉमन एंसेस्टर शेयर करते हैं उनके साथ तो करते ही हैं, मगर रिमोट एंसेस्टर्स जो हैं, जिनके साथ हम रिमोट एंसेस्टर शेयर करते हैं मैमल्स के साथ, उनके साथ भी हम इस UCP1 gene को शेयर करते हैं। तो मैं जो कंक्लूड करना चाहूंगा इस पे वो यही कहूँ कि इन सारी तीनों चारों फैक्टर्स को दिमाग में रखें। एक्सट्रीम वेदर के केस में जो एडवांटेज होनी है, पानी को अपने कम करना, पानी को खारिज करना ताकि वो फ्रीज ना करे, ब्लड शुगर के लेवल को बढ़ाना ताकि पानी का फ्रीजिंग पॉइंट लोअर किया जाए, और साथ ब्राउन फैट का होना और ब्राउन फैट की डिपेंडेंस शुगर पे होना ताकि तभी वो हीट पैदा कर सकती है। उस कॉन्टेक्स्ट में ऐसी चीजों का इवॉल्व करना जो कि इंसुलिन की प्रोडक्शन को रोकेंगे ताकि ब्राउन फैट को ज्यादा शुगर अवेलेबल हो सके, ताकि ज्यादा शुगर की वजह से पानी का फ्रीजिंग पॉइंट लोअर किया जा सके, ये एक सर्वाइवल एडवांटेज है। तो इस वजह से diabetes जो है वो उस कॉन्टेक्स्ट में एक एवोल्यूशनरी एडेप्टेशन है, आज की तारीख में वो एक बीमारी है।
एग्जैक्टली। और ये याद रखें कि आजकल एक आपने ये चीज देखी है खासतौर पे इंस्टाग्राम पे, तो ये जो इंस्टाग्राम मॉडल्स वगैरह इन्होंने ये ट्रेंड बनाया होता है कि वो एक फ्रीजिंग बाथ लेते हैं। वो फ्रीजिंग बाथ लेते इसीलिए हैं कि वो अपनी ब्राउन फैट को एक्टिवेट करना चाहते हैं। ठीक है, आपकी बॉडी में अगर थोड़ी बहुत भी ब्राउन फैट हो तो उसके एडवांटेजेस काफी सारे होते हैं। एग्जैक्टली, खास तौर पे अगर आप बहुत ठंडे इलाकों में रहते हैं तो आप खास तौर पे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज के वो क्या उसका नाम है, वो जो थोर बियॉन्सन है जो गेम ऑफ थ्रोन्स में था, वर्ल्ड स्ट्रॉन्गेस्ट मैन, उसका चैनल मैंने फॉलो किया हुआ था, तो वो ये कोल्ड किस्म का, इंतहाई कोल्ड किस्म का बाथ बड़ी रेगुलरली लेता है। ठीक है, फिर वो दूसरा एक और है, उसका मेरे ज़हन से नाम निकल गया, जो वर्ल्ड स्ट्रॉन्गेस्ट मैन है, वो भी ये काम करता है। कई स्पोर्ट्स पर्सन है वो ये काम करते हैं। तो ये आपके जो एंशिएंट सर्वाइवल मैकेनिज्म है, ये जब एक्टिवेट होते हैं तो ये आपकी बॉडी को बहुत सारे तरीकों से फायदा देते हैं असल में। और हम जो इंडिया पाकिस्तान में रहने वाले लोग हैं, इनके पास ब्राउन फैट बिल्कुल भी नहीं होता, इवन के आम यूरोपियंस के पास नहीं होता। जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में वो लोग आजकल उनके पास भी इतना नहीं होता, उनके पास होता है जो ठंडे इलाकों में ज्यादा जाते हैं और किसी टाइम पे फ्रीजिंग तक के पॉइंट पे पहुंचते हैं। इवन के आपकी जो शिवरिंग है, आप जब कभी कभी आपके ऊपर तारी होती है तो ब्राउन फैट की जनरेशन को आपकी बॉडी को ऑर्डर मिलता है कि अब आप ब्राउन फैट बनाएं। ठीक है, ये बना हम सब सकते हैं मगर सिर्फ इन एक्सट्रीम कोल्ड वाली सिचुएशन। ठीक है जी सर, इसको कंक्लूड करें फिर अब।
लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। इसके साथ साथ आप मेरे चैनल को Patreon पर सपोर्ट कर सकते हैं। Patreon का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।